घोटकपुर नाम के एक गांव में रवि और छुटकी नाम के अनाथ भाई बहन रहा करते थे। माँ बाप के गुजर जाने के बाद रवि पर ही अपनी बहन की जिम्मेदारी पड़ गई थी। वो घर के सारे काम कर अपने बहन से बहुत प्यार किया करता था। एक दिन छुटकी ने अपने भाई रवि से कहा,
भैया, हमारे आसपास रहने वाले सभी बच्चों के माँ बाप उन्हें कितना प्यार करते हैं, पर हमारे माँ बाबूजी कहाँ हैं भैया? मैंने आज तक उन्हें कभी नहीं देखा। बताओ ना भैया, हमारे माँ बाबूजी कहाँ हैं? मैं उन्हें देखना चाहती हूँ।
अपनी बहन की मासूम बातों को सुन रवि बहुत दुखी हुआ।
बहना, हमारे माता पिता हमारे लिए कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं। तुम्हारे लिए कई उपहार लाने के लिए शहर जाकर बहुत मेहनत कर रही हैं।
ऐसी बातों से अपनी छोटी बहन को समझाने लगा। तब छुटकी ने कहा,
भैया, मुझे जो भी चाहिए होता है आप ही ला कर देते हो, पर माँ बाबूजी तो मुझे देखने भी नहीं आते। दूसरों के माँ बाबूजी को देखकर मुझे बहुत दुख होता है भैया।
ऐसा कहकर छुटकी रोने लगी।
माँ पापा हमारे लिए ज़रूर आएंगे।
ऐसा कहकर बहन को दिलासा दिया। इसी तरह हर रोज कोई ना कोई कहानी बनाकर वो अपनी बहन को चुप कराया करता। एक दिन रवि को कोई काम नहीं मिला, इसलिए वो घर पर था। तब छुटकी ने उससे कहा,
भैया, आप मेरे लिए कितनी मेहनत करते हो। हर रोज बाहर जाकर दिन भर काम करने के बाद थक कर घर वापस आते हो और फिर भी मेरे लिए खाना बनाते हो। मुझे तो पेट भर खिलाते हो, पर आप पेट भर नहीं खाते। अगर हमारे माँ बाबूजी साथ में होते तो हमें इतनी तकलीफ नहीं होती ना भैया।
ऐसा नहीं है चुटकी, अपने माता पिता हमारे लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। बस इतना है कि वो हमें दिखाई नहीं देते। अब आने वाले त्योहार के लिए वे हमारे पास ज़रूर आएंगे।
ऐसा कहकर रवि वहां से चला गया। घर में रखी भगवान की तस्वीर के सामने खड़ा हो गया।
हे भगवान, ये दुविधा है। मैं अपने छोटी बहन को कैसे समझाऊं कि अब हमारे माता पिता कभी नहीं लौटेंगे। हर बार कोई ना कोई बहाना बनाकर बात को टाल रहा हूँ। हमने भी माँ बाबूजी के साथ बुला लेते तो आज ये नहीं होता ना। आपने क्यों हमारे साथ ऐसा अन्याय किया? हाँ, तूने ऐसे किया है, तू ये लेना जिम्मेदारी।
ऐसे रोते हुए भगवान से शिकायत करने लगा और वो बेहोश होकर वहीं गिर गया। इतने में किसी ने रवि को आवाज लगाई। वो तुरंत उठ खड़ा हुआ और बाहर चला गया।
बाबा, आप कौन हो? आप हम जैसे गरीब के घर क्यों आए हो? क्या मैं जान सकता हूँ?
उस पर स्वामी जी ने कहा,
रवि, तुम मेरे बेटे हो। मैं तुम्हारे पास नहीं आऊँगा तो और कहाँ जाऊँगा?
उनकी बातें सुन रवि चौंक गया।
स्वामी, आप हो कौन? मैं आपको कहीं नहीं जानता, पर आप मेरा नाम कैसे जानते हो?
रवि की बातें सुन स्वामी जी ने कहा,
बेटा रवि, मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता हूँ। तुम पर जो गुजार रही है, जिन मुश्किलों का सामना तुम कर रही हो, सब जानता हूँ। तुम अपनी बहन से कितनी प्यार करते हो, ये भी पता है। तुम चाहे तो कि तुम्हारे बहन को कोई तकलीफ ना हो, इसीलिए मैं तुम्हारी सहायता करने के लिए इतनी दूर आया हूँ। मेरी बात को ध्यान से सुनो, तुम्हारी सारी मुसीबत दूर हो जाएंगी। इस गांव के अंतिम छोर पर जो जंगल है, वहाँ एक नदी है। उस नदी के बीचों बीच एक अद्भुत शक्तियों वाला वृक्ष है। अब मैं तुम्हें एक मंत्र बताऊंगा, जिसे उस वृक्ष के सामने जोहारने पर तुम्हें चाहिए वो मिल जाएगा।
स्वामी जी ने ऐसा कहा और वहां से गायब हो गए। स्वामी जी का बताया हुआ मंत्र ध्यान में रखकर रवि अपने बहन के पास चला गया। छुटकी सो रही थी।
मेरी प्यारी के बहन माँ बाबूजी के बारे में सोचते हुए रो रो कर सो गई होंगी।
वो रात बीत जाती है। अगली सुबह चुटकी ने अपने भाई से कहा,
भैया, आपने कहा था ना कि त्योहार के दिन माँ बाबूजी अपने घर आएंगे। आज रक्षाबंधन है ना भैया, यानी भाई और बहन का त्योहार, आपने ही बताया था। कम से कम आज माँ बाबूजी हमें मिलने आएंगे ना?
ऐसे चुटकी ने रोते रोते अपने भाई से पूछा।
चुटकी, मैं जानता हूँ कि तुम्हें माँ बाबूजी के साथ कितने प्यार है। वो आज हमसे मिलने ज़रूर आएंगे। वो दोनों कहाँ हैं मैं तुम्हें बताऊंगा। चलो।
ऐसा कहकर रवि ने जंगल के रास्ते स्वामी जी की बताई हुई जगह अपनी बहन चुटकी को ले गया।
भैया, हम चलते चलते बहुत दूर आ गए। अब मैं बहुत थक गई हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी है भैया। आज रक्षाबंधन है ना भैया, पर हमारे पास आपको राखी बांधने जितने पैसे भी नहीं है ना भैया। अगर अपने माँ बाबूजी को हमसे बहुत प्यार है तो भला उन्होंने हमें यूं अकेला क्यों छोड़ दिया भैया? बोलो ना भैया।
इतने में रवि को स्वामी जी की बताई हुई वो नदी दिखाई देती है।
चुटकी, तुम वो नदी देख रही हो ना? वहाँ अपने माँ बाबूजी हमें मिलेंगे।
ऐसा कहकर वे नदी के समीप जाते हैं।
भैया, ये नदी तो बहुत जोर से बह रही है, हम वहाँ वृक्ष के पास कैसे पहुँच सकते हैं?
छुटकी के ऐसा कहने पर रवि ने तुरंत पेड़ की एक डाल लाई, जिसके सहारे वो दोनों तैरते हुए उस वृक्ष के पास पहुंचे। वहां पहुंचकर रवि ने स्वामी जी का बताया हुआ मंत्र बोला।
जिससे वो वृक्ष जादुई वृक्ष में बदल गया और चमकने लगा। रवि ने अपनी बहन से कहा,
चुटकी, इस जादुई वृक्ष से तुम जो भी मांगोगी तुम्हें मिलेगा, मांग लो।
जादुई पेड़ जी, मैंने आज तक मेरे माँ बाबूजी से बात नहीं की। अपनी जादुई शक्तियों से मेरी उनसे बात कराइए ना। और हाँ, आज रक्षाबंधन है, पर मेरे पास मेरे भाई को बांधने के लिए राखी नहीं है।
तब उस वृक्ष से कुछ आवाज़ आई।
चुटकी बेटिया, मैं तुम्हारा पापा हूँ। भाई तुम्हारा बहुत अच्छे से ध्यान रख रहा है। तुम दोनों का प्यार ऐसा ही पनपता रहे, ऐसी आशा रखता हूँ। मैं तुम्हें कुछ राखियाँ दे रहा हूँ, तुम जो अच्छी लगे वो अपने भाई के हाथ में बांध देना। किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मैं यहाँ हूँ, भूलना मत। कुछ भी चाहिए हो तो यहाँ आकर मांग लेना, तुम्हें वो ज़रूर मिलेगा।
तभी उस वृक्ष से बहुत सारी राखियाँ वहाँ पर प्रकट हुई। उनमें से सुंदर सी एक राखी उठाकर चुटकी ने अपने भाई को बांधी। उस दिन से उस जादुई वृक्ष के कारण वे दोनों भाई बहन खुशी से रहने लगे।
कोदंडपुरम नाम का एक गांव में लोग उत्सुकता से नदी को देख रहे थे। सब परेशान और चिंता में दिखाई दे रहे थे और भगवान से प्रार्थना कर रहे थे। उस पर जब वे सभी ने एक छोटी लड़की को अपने हाथ में एक डूबी हुई नाव को बाहर लाते हुए देखा, जो कि लोग से लदी हुई थी। नाव पर सवार लोग और किनारे पर मौजूद लोग बहुत हैरान रह गए। उस घटना से हैरानी से उनका मुंह खुला ही खुला रह गया। छोटी लड़की लोगों को नाव के साथ सुरक्षित किनारे तक ले आई। तब वहां खड़े सभी लोगों ने उसे गलत समझने के लिए उस लड़की से माफ़ी मांगी और कहा, बेटा हमें माफ़ करना, हमारे इरादे गलत थे, हमारी सोच गलत थी, हमने तुम्हें शैतान समझा जबकि तुम वो हो नहीं। वो छोटी लड़की बिना कुछ कहे उनसे दूर चली गई और एक पेड़ के नीचे बैठ गई। असल में ये लड़की कौन है? ये लोग उसे क्यों ताना मार रहे हैं और डांट रहे हैं? नाव नदी में कैसे डूब गई? इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए आइए देखते हैं इस कहानी में क्या होता है। इस छोटी बच्ची का नाम शोभा था। वे अनाथ थी। उसी गांव की गलियों में भीख मांगती थी। जब भी वे किसी को गुजरते हुए देखती तो वे पूछती थी, कृपया मेरी मदद करें, मुझे बहुत भूख लगी है और मैंने लंबे से खाना नहीं खाया है, कृपया मुझे कुछ खाने के लिए उधार दें। इस तरह से वे भीख मांगती थी और जो कुछ भी उस सड़कों पर मिल जाता था वे उसे खा लेती थी। एक दिन उस गली के एक संत गुजर रहे थे। अचानक वे बेहोश हो गए और जमीन पर ही लेट गया। जितने भी लोग उसे देख रहे थे वे सब आते जाते रहे, लेकिन उसकी मदद करने के लिए कोई नहीं आया। यहाँ तक कोई मदद करने के लिए आगे नहीं आते हैं और संत जी पानी पानी कह के तड़पते हैं, लेकिन उसे पागल समझकर कोई मदद नहीं कर रहा था। छोटी बच्ची शोभा वहां से गुजर रही थी।
उसने इस गली में बाबा को लेटे हुए देखा और तुरंत उनके पास गई और बोली, क्या हुआ बाबा, क्या हुआ आपको? और फिर उसने उसे उठने में मदद की और उसके पैरों को सहारा देने लगी। संत ने कहा कि उन्हें बहुत प्यास लगी है। उन्होंने लड़की से पानी मांगा। वे तुरंत पीने का पानी लाई और उस संत को दे दिया। उसने बहुत पानी पी। बेटा, बहुत धन्यवाद, तुमने मेरी आज जान बचा ली। फिर छोटी लड़की उससे पूछती है, बाबा आपको क्या हुआ? आप ऐसे बेहोश क्यों हो गए? आपने खाना नहीं खाया होगा। आप मेरा खाना खा सकते हैं, मैं कुछ लेकर आती हूँ, आप आराम करें। फिर इस छोटी लड़की ने गलियों से भीख मांगकर लाया हुआ खाना उन संत को दे देती है। उसकी मंशा और दयालु भाव को समझकर वे संत पिघल गया। कौन हो तुम बच्ची? तुम्हारे माँ बाप कौन हैं? क्यों बाबा, आप मेरे बारे में क्यों पूछ रहे हो? मेरे माता पिता के बारे में क्यों पूछ रहे हो? आप उन्हीं से लिया हुआ खाना खाएंगे, मेरे हाथों का खाना नहीं खाएंगे? उसकी बात सुनकर संत को छोटी लड़की के लिए बहुत बुरा लगा और उसने कहा, नहीं मेरी बच्ची, मैं भला ऐसा क्यों सोच सकता हूँ? मैंने इकतालीस दिनों तक उपवास की शपथ ली है। इकतालीस दिनों में सिर्फ पानी लूँगा और कोई भी खाने की चीज़ नहीं लूँगा। आज ये मेरे उपवास का अंतिम दिन है और इसलिए जो खाना तुमने मुझे दिया है मैं आज इसे नहीं खा सकता। बाबा, मैं एक अनाथ हूँ, मेरा कोई देखभाल करने वाला कोई नहीं है, इसलिए मैं गलियों में भीख मांगती हुई फिरती रहती हूँ। ऐसे ही मैं अपना पेट भरती हूँ। मैंने ही अपना नाम शोभा रखा है। तब संत कहते हैं, बस एक दिन बेटा, एक दिन रुको, मैं तुम्हारी मदद करूँगा और तुम्हें तोहफों से नहला दूंगा। कल इस गांव के बाहरी इलाके में जो आश्रम है वहां आ जाना। छोटी लड़की हाँ कहती है और वे दिन भी बीत जाता है। अगले ही दिन शोभा संत के पास आ जाती है और आवाज़ लगाती है। आश्रम से संत बाहर आते हैं और छोटी लड़की को पवित्र जल देते हैं। छोटी लड़की उस पवित्र जल को पीती है और कुछ अलौकिक शक्तियां प्राप्त हो जाती हैं। तब उस संत ने कहा, इसे पीने से तुम जब चाहो भोजन और पानी प्राप्त कर सकती हो और इससे तुम पहाड़ों को कुचलने की ताकत भी मिली है। इन शक्तियों को उपयोग अच्छे काम में करना बेटी, याद रखना, इसका दुरुपयोग मत करना। तुम इससे सबकी मदद कर सकती हो। छोटी लड़की बहुत खुश हो गई थी। उसने संत को धन्यवाद दिया और घर लौट आई। उसके बाद छोटी लड़की ने भीख मांगना बंद कर दिया और जब चाहती उसे खाना मिल जाता था। एक दिन जब छोटी बच्ची अपनी शक्तियों का प्रयोग भोजन प्राप्त करने के लिए कर रही थी, तब कुछ गांव के लोग उसकी अलौकिक शक्तियों को देखकर दंग रह गए। ग्रामीण आपस में बड़बड़ाने लगे कि ये छोटी लड़की भूत दिखती है, वे इस गांव के लिए अपशकुन है। हो सकता है उसका इस गांव में रहने की कोई गलत वजह हो। जबकि अन्य लोगों ने कहा, ये गांव के लिए खतरा है, उसे यहाँ नहीं रहना चाहिए। उन लोगों ने गांव में हर घर में ये खबर फैला दी और सब लोगों को कुछ लाठियां लाने के लिए कहा। अब छोटी लड़की के पास गए। उनके बीच बातचीत कुछ इस प्रकार रही। गांव वाले, तुम कौन हो? शैतान हो या राक्षस? हमें सच बताओ। मैं ना शैतान हूँ और ना ही राक्षस, मेरा विश्वास करो। तो फिर तुम्हें ये अलौकिक शक्ति कैसे प्राप्त हुई? सच बोलोगी? और वे छोटी बच्ची को पीटने लगे, जबकि वे कब से सच बोल रही थी, लेकिन कोई नहीं सुनता। उसकी पिटाई जारी रही। मैं सच कह रही हूँ, कृपया मुझ पर विश्वास करो। तब गांव वाले परेशान हो गए, क्योंकि छोटी लड़की ने हर बार वही जवाब दिया। फिर उन्होंने कहा, सावधान रहो, अगर गांव में कुछ बुरा हुआ तो हम तुम पर कोई दया नहीं करेंगे। वो छोटी लड़की को बुरा लगता है और उन्होंने कहा, मुझ पर विश्वास कर ले, मैं सच कह रही हूँ, फिर भी कोई नहीं मानता। अपनी शक्तियों के साथ उसने अपने घावों को छुटकारा पा लिया और उसने अपने आप से कहा, मेरी महाशक्तियों से मैं उनका कुछ बुरा कर सकती हूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करना चाहती। कुछ दिन बाद जब कुछ गांव के लोग नदी में नाव से यात्रा कर रहे थे तो उनकी नाव नदी में एक बवंडर में फंस जाती है। नाव में सवार लोग मदद के लिए जोर जोर से चिल्लाने लगे। उनकी चीख पुकार सुनकर सारी जगह हाहाकार मच गई, लेकिन कोई भी नाव में सवार लोगों की मदद करने का जोखिम नहीं उठाता। तभी छोटी बच्ची ने स्थिति देखी कि कोई भी उन लोगों की मदद करने वाला नहीं आया। उसने खुद उनकी मदद करने का फैसला किया। वह नदी की ओर भागने लगी और सब उसे देखकर हैरान हो गए। उसने लोगों को बचाने में मदद की और उन्हें सुरक्षित रूप से किनारे तक ले आई। उसकी दयालु और निस्वार्थ भाव को देखकर गांव के लोग को खुद पर शर्मिंदगी महसूस हुई। अपने काम के लिए उस छोटी लड़की से माफ़ी मांगी और उसकी प्रसन्नता करना शुरू कर दी। वे बिना बोले वहां से मुड़ी और उनसे दूर चले गई। जब कुछ अच्छा होता है तो वो हमारी प्रशंसा करते हैं, जब कुछ बुरा होता है वे सच्चाई जाने बिना हमें दोष देते हैं और चोट पहुंचाते हैं। ग्रामीणों का मानना था कि छोटी लड़की का बहुत अच्छा साफ दिल है और उसके पास महाशक्तियाँ, और वे सब उसके साथ सम्मानपूर्वक व्यवहार करने लगे और उसकी मदद में अपनी इच्छाओं को पूरा करते थे। छोटी लड़की शोभा ने उन्हें माफ़ कर दिया और अपनी शक्तियों से उनकी मदद की।